जय मसीह की दोस्तों, Sabbath School के इस लेसन स्टडी में आपका फिर से स्वागत है। हम पाठ नौ पढ़ते आ रहे हैं और आज हम रविवार का जो भाग है उसे हम अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है विश्राम से पूर्व प्रथम छह दिन। तो इस विश्राम को पाने से पहले जो प्रथम छह दिन थे उन दिनों में क्या हुआ था, प्रभु ने क्या किया, उसके उसका हम अध्ययन करेंगे, जो हमें उत्पत्ति के फर्स्ट चैप्टर में वर्सेस वन टू थर्टी वन में यह घटना दी गई है। तो क्रिएशन स्टोरी जो है उसे हम मनन करेंगे आज। तो परमेश्वर पृथ्वी पर उन्होंने जीवन की शुरुआत परमेश्वर ने ही की। तो उनके बातों से, उनके शब्दों से उन्होंने हर चीज़ को उत्पन्न किया, क्रिएट किया। उन्होंने कहा और वहाँ वह चीज़ उत्पन्न हुई, ऐसा हम उत्पत्ति में फर्स्ट चैप्टर में देखते हैं। तो शून्य से, यानी जहाँ पर कुछ भी नहीं था, वहाँ से उन्होंने जीवन को लाया या बनाया, जीवन वहाँ से ही उन्होंने लाया, ऐसा हम देखते हैं। सबसे पहले प्रभु ने क्या किया, परमेश्वर रात से दिन को अलग करते हैं। तो पहले दिन में क्या क्रिएट करते हैं, लाइट, यानी जो अंधेरा, जो रात थी उस उसमें से प्रभु ने दिन को अलग किया, अलग किया। और दूसरे दिन आकाश और पानी का जो प्रगट रूप वह परमेश्वर देते हैं। तीसरे दिन परमेश्वर ने सूखी भूमि और पेड़ पौधे इसे भी बनाया। तो हम देखते हैं जो पहले के तीन दिन है वहाँ पर सूखी जो ज़मीन थी, लैंड, उसे उसे प्रभु ने बनाया। तो बाकी के तीन दिन है उस उसमें आ, सभी चीज़ों को भरने का काम प्रभु ने किया। तो हम देखते हैं जो चौथा दिन है तो प्रभु ने क्या बनाया, सूर्य को दिन में चमकाता है और रात में चंद्रमा को वह चमकाता है। जो चांद है और जो सूर्य है उसे चौथे दिन में प्रभु ने बनाया। और हम देखते हैं कि बाइबल के ज़माने में ज़्यादातर लोग मानते थे कि जो सूर्य सूरज और चांद है वह देवता है, ऐसे बाइबल के ज़माने में लोग मानते थे। मगर प्रभु यीशु हमसे यह सिखाते हैं, वह हमें यह कहते हैं कि बाइबल में यह हमें दिखाते हैं कि सूर्य और चंद्रमा जो चांद है वह देवता नहीं, प्रभु एक ही है जो हमारे उद्धार करता है और हमारे परमेश्वर है। हम देखते हैं कि सूर्य और चंद्रमा परमेश्वर की आज्ञा के अधीन है। मतलब जो परमेश्वर कहते हैं उसे सूर्य और चंद्र, सूरज और चंद्रमा भी सुनते हैं। उत्पत्ति के फर्स्ट चैप्टर में 20 से लेकर जो 31 वर्सेस है, अगर हम उसे पढ़ते हैं तो वहाँ पर मूसा हमें बताते हैं कि जो पांचवें दिन और छठे दिन में के दौरान प्रभु ने क्या बनाया। तो वह सुंदर भाषा में, बहुत ही सुंदर ही भाषा में वह लिखता है कि पक्षी, मछली और भूमि के जानवर उस जगह को भरते हैं जो परमेश्वर बनाता है। सो इन पांचवें, फिफ्थ और सिक्स्थ डे में प्रभु ने यह सभी चीज़ों को इस दुनिया में, इस धरती पर उन्होंने बनाया और पूरी सुंदरता से उन्हें रचा। तो परमेश्वर प्रत्येक दिन, जो हर एक दिन, हर रोज़ जब कोई वह अपना काम ख़त्म करते हैं, उत्पन्न करने का यह काम, क्रिएशन, क्रिएट करने के बाद वह क्या कहते हैं, उसे जानने के लिए आ, हमें उसका जो जवाब है वह उत्पत्ति के फर्स्ट चैप्टर ये इसी पोर्शन में हमें मिलता है। आ, परमेश्वर पृथ्वी को परिपूर्ण बनाते हैं और पृथ्वी जानवरों से भर जाती है। मगर प्रत्येक दिन के बाद परमेश्वर कहता है कि वह जो कुछ भी बनाता है वह अच्छा है, it is good, ऐसा परमेश्वर कहते हैं, अच्छा है। तो सोचिएगा, प्रभु ने बस अपने शब्दों का इस्तेमाल किया, बातें वहाँ पर उन्होंने प्रकट की और वहाँ पर जो उन्होंने चाहा वह चीज़ उत्पन्न हुई और वह चीज़ कैसी थी? अच्छी थी, वह अच्छा है, ऐसे प्रभु खुद कहते हैं, हम वह बाइबल में देखते हैं। तो जो परमेश्वर जो कुछ भी बनाता है उससे मनुष्य कैसे अलग है? तो इस प्रश्न का उत्तर जब हमें देखना है तो आ, हम हमें उत्पत्ति के फर्स्ट चैप्टर 26 और 27 वर्स से उसका जवाब मिलता है। तो प्रभु ने हमें कैसे बनाया? बस ऐसे कि मनुष्य उत्पन्न हो, ऐसे प्रभु ने शब्द का इस्तेमाल किया? जी नहीं, उन्हें उन्होंने हमें आ, बस शब्दों से बनाया नहीं, जरा एक्स्ट्रा केयर लिया, हमारे लिए कुछ एक्स्ट्रा किया प्रभु ने। वह उन्होंने क्या किया? परमेश्वर नीचे झुकते हैं और मिट्टी को आकार बनाते हैं। वह नीचे झुकते हैं, मिट्टी को लेते हैं, एक आकार बनाते हैं और साधारण आकार नहीं, वह एक आदमी को मिट्टी से बनाते हैं और ईश्वर मनुष्य को वैसा ही बनाते हैं जैसा कि वह स्वयं है, यानी वह उनकी तरह। तो आज हमें आँख है, नाक, ये मुंह, कान, ये ये चेहरा, हाथ, तो हम किसके समान प्रभु ने बनाया है? उनकी उनके स्वयं उनके तरह, है ना। तो प्रभु को भी आँखें हैं, उनको भी हाथ है, कान है, यह सब। तो हम जैसे आज हम हैं तो हम किसके रूप में बनाए गए हैं? प्रभु के रूप में, स्वयं उनके रूप में उन्हें हम, उन्होंने हमें बनाया है। तो यह कार्य हमें कुछ सिखाता है और कुछ दिखाता है कि परमेश्वर हमसे कितना प्यार करते हैं कि उन्होंने हमें उनकी तरह बनाया। ऐसा कहते हैं जब एक स्त्री जब वह अपने बच्चे को जब जब वह पैदा करती है तो लोग कहते हैं कि अगर उस माँ को उनके पति पर बहुत प्यार हो तो वो जो बच्चा पैदा होता है बिल्कुल उनके पिता की तरह दिखता है। अगर पिता को माँ पर बहुत ही प्यार होता है तो जो पैदा होने वाला बच्चा होता है वह बिल्कुल अपने माँ की तरह दिखता है। तो जितना प्यार जो इंसान पर हम दिखाते हैं उन्हीं की तरह वो बच्चा भी आता है। ऐसे हम इस दुनिया में देखते हैं, लेकिन यहाँ पर हम इस क्रिएशन में, हमारे क्रिएशन के बारे में जब हम पढ़ते हैं, प्रभु ने हमें किस तरह बनाया? उन्हीं उन्हीं की तरह, स्वयं उनकी तरह, यानी हम पे उन्होंने कितना ज़्यादा प्यार आ, किया होगा कि हम उनकी तरह बनाए गए। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, हम देखते हैं कि और हमारे करीब रहना चाहते हैं, उनकी तरह बना दिया और वह हमारे करीब भी रहना चाहते हैं। परमेश्वर ने आदाम की नाक में श्वास फूका। तो पहले वह झुकते हैं, मिट्टी लेते हैं और आदमी के आकार में बनाते हैं और स्वयं उनके रूप में बनाते हैं और आदाम के नाक में अपना श्वास जो है उसे फूंकते हैं। और आदम फिर क्या होता है, एक जीवित प्राणी हो जाता है, लिविंग सोल, ऐसा हम देखते हैं। और परमेश्वर इसके बाद क्या करते हैं, आदाम की पसली की हड्डी से हवा को बनाते हैं। तो ऐसे नहीं कि प्रभु ने आ, ऐसे ही कह दिया कि हवा तुम बन जाओ, नहीं, ईव को बनाने के टाइम भी, हवा को बनाने के टाइम भी प्रभु ने आदम की पसली की हड्डी से किसको बनाया? हवा को बनाते हैं। और परमेश्वर हमें यह दिखाने के लिए एक विशेष तरीके से बनाते हैं कि विवाहित लोगों को कितना, अभी आदम के वो वह पसली की हड्डी से ही हवा को बनाया, यानी पार्ट उनके उनके शरीर का एक अंग ही वह हवा थी। तो परमेश्वर यहाँ से कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण सिखाना चाहते हैं। वह चाहते हैं कि विवाहित लोग जो होते हैं वह अपने आप में उन एक दूसरे के साथ उनका व्यवहार, उनका संबंध किस तरह से होना चाहिए, कि वह कितना करीब होना चाहिए कि एक पति और पत्नी को दिल, दिमाग और शरीर में एक होना चाहिए। ऐसा नहीं कि दोनों भी अलग-अलग सोचते हो, अलग-अलग रहते हो, अलग-अलग अपने कार्य करते हो, नहीं। जब प्रभु ने हमें पति और पत्नी का वह दर्जा देते हैं तो वह चाहते हैं कि हम एक दूसरे के साथ दिल, दिमाग और शरीर में एक मन से एक होकर हम रहे। तो परमेश्वर ने मनुष्य को उपहार के रूप में यह विवाह दिया है। सो आज, आज की ज़िंदगी में हम देखते हैं कि यह विवाह जो है बहुत ही लोगों को कि कठिन लगता है कि साथ हम रह नहीं सकते। हमें एक दूसरे को समझने की समझ कम होते जा रही है कि लोग एक साथ रहने में दिलचस्पी नहीं रखते, उन्हें कुछ पसंद नहीं आया तो वह छोड़कर चले जाते हैं। मगर प्रभु यहाँ कहते हैं कि हम पति और पत्नी कैसे होना चाहिए? एक होना चाहिए, चाहे वो दिल से हो, दिमाग से हो, शरीर से हो, एक रहना चाहिए। जब परमेश्वर इन कामों को करते हैं तो वह अपनी बनाई हर चीज़ को देखते हैं और क्या कहते हैं कि यह अच्छा है। लेकिन जैसे हम उत्पत्ति 131 में देखते हैं कि तब परमेश्वर ने जो कुछ बनाया था सबको देखा, तो क्या देखा कि वह बहुत ही अच्छा है। जैसे ही प्रभु ने आदम और हवा को बनाकर सब कुछ, अभी इसके बाद तो और कुछ बनाया नहीं, तो प्रभु देखते हैं और कहते हैं कि यह बहुत अच्छा है, वेरी गुड, ऐसा ऐसा एक शब्द वहाँ बाइबल में दिया गया है। तो हमें यह सीख यहाँ से मिलती है कि प्रभु ने जब क्रिएशन में बहुत सारे चीज़ें बनाई, उनके शब्दों, शब्द को प्रयोग करके उन्होंने बनाया, सब अच्छा था ऐसा कहा। जब आदम और हवा को बनाने के बाद प्रभु कहते हैं कि यह सब बहुत अच्छा है। तो हमें हम सोचना चाहिए कि आज जब प्रभु हमें देखते हैं, क्या आज भी मुझे देखकर या आपको देखकर आ, हम हर एक इंसान हम सोचना चाहिए कि क्या प्रभु मुझे देखकर कि हाँ मेरी बेटी बहुत अच्छी है, वेरी गुड, ऐसा दर्जा क्या प्रभु हमें देंगे, क्या दे सकते हैं, क्या मेरा जीवन उस लायक है? हम सोचेंगे, इसे अध्ययन करेंगे और प्रभु से हम प्रार्थना करेंगे कि प्रभु जैसे आपने हमें बनाया है हमें उसी तरह जीने की और भी इनकरेजमेंट दीजिएगा, और भी स्ट्रेंथ दीजिएगा, ऐसा हम प्रभु से पूछेंगे तो वह ज़रूर हमें मदद करेंगे। तो जो आज हमने अध्ययन किया है, जो विश्राम के पहले के जो प्रथम छः दिन में प्रभु ने क्या किया और उससे हमें क्या सीख मिलती है, इससे हम अपने मन में रखेंगे और हम और भी इस पाठ का अध्ययन साथ मिलकर हम पढ़ेंगे। हमारे साथ बने रहिएगा। प्रभु आपको आशीष दे।